सुईन जब बनने वाला था तब उसके अंदर एक वैंपायर का बलड डालनी की ज़रूर थी ताकि वो एक वैंपायर वन जाए लेकिन उस वक्ड जीवान की पावर्स बहुत ही कमजोर थी उसका बलड एक इनसानी बलड बन जुका था यहां तक कि उसका लेंक वाला कॉंट्र में गई तब वहां पे काफी सारे वैंपर्स की डैट बॉड़ी पड़ी हुई थी सभी लोग अपने अपने पहचान वाले को गले लगा कि रोने लगे उसमें जूजू का हो भी था वो भी मर गया था और जब जूजू को यह पता चला कि यह सब कुछ पाक चीवान ने किया ह तो उसके अंदर बदले की आग चलने लगी वो चीवान से बदला लेना चाता था और उसने टून निकाला कि चीवान कहां पे रहता है और यहां दूसरी और जब सूइन को पता चला कि उसके अंदर संगा का बलड है तो फिर वो बहुत जादा गुसा हो गया आप इतना शा कि सूइन ने पहली बार ऐसा किया सूइन कहता है आप मुझे इस बात को भी बता रहे हो इसलिए मैं गुसा नहीं हूँ मैं बस यह से नहीं कर पा रहा हूं कि आपने मेरे अंदर उसका बलड डा जीवान उसके दोनों आर्म्स पकड़ के कहता है मैंने तुम्हारे अंदर सं पालता है कि सूइन मेरी और देखो सूइन कहता है मैं ठीक हूँ जीवान उसे गले लगा कि उसे शान्त करने की कोशिश करता है कि सूइन सब ठीक हो जाएगा वो सब कुछ पास्ट में था इट्स ओके तब ही सूइन कहता है मैं जाना जाता हूँ जीवान कहता है यह ठीक है I am sure तुमाले लिए ये बहुत जादा शौकिंग रहा होगा चलो घर चलते हैं, हम घर जाने के बाद फिर उसकी बात कारते हुए सुईन के ताहिन नहीं वो जीवान को अपने से दूर करता है मुझे घर नहीं जाना, मुझे अकेले कहीं पे जाना है मुझे अकेला छोड़ दो ये सुनते ही जीवान के हार्ट ने बेट कर ना स्केप कर दिया नहीं सुईन, तुम ऐसा नहीं कर सकते वो टाइटली सुईन के हाथ पकड़ता है सुईन उसे मना करने वाला था लेकिन उसने जीवान का फेस देखा तो वो रुक गया सुईन प्लीज, अगर तुम अकेले रहना चाते हो तो फिर मैं चला चाता हूँ सुईन ने देखा कि उसकी हार्ट बीट तेज हो गए है और उसके हाथ पी कांपने लगे है वो बहुत जादा डरने लगी है जीवान कहता है जब तक तुम बैतर फिल नहीं करते तब तक मैं घर से बाहर रहूंगा तो प्लीज सुईन ऐसी किसी जगह पे मत जाओ जो मुझे ना पता हो सुईन अभी बहुत जादा गुसा था कि जीवान ने उसे दोखा दिया उसका सर पुरा गुसे से चल रहा था लेकिन अभी वो कनफ्यूस है कि मुझे उसके लिए बुरा क्यों फील हो रहा है और वो घर जाने के लिए मान गया क्यों के जीवान चीवन ड्राइव कर रहा था और वो दोनों एक दूसरे से जरा सा भी बात नहीं कर रहे थे सुईन अपनी उगलियों से अपने ही दूसरे हाथ पे स्क्राइच करने लगा तो चीवन ने उस पे अपना हाथ रख्यों से रोक दिया सुईन उसकी और देखता है तो चीवन सीधा देखे हुए ईड्राइव कर रहा था मतलब चीवन अभी कुछ बोल कर उसके साथ बहस नहीं करना चाता फिर घर पहुंचने की बाद सुईन गारी से उतर गया और कहा कि अब मैं उपर जा रहा हूँ जीवन कहता है ओके सुईन और वो उसके हाथ को चेक करता है अभी सुईन ने जो अपने हाथ पे स्करच किया था वो हील हो चुका था तो जीवन खुश था कि वो हील हो चुका है और वो कहता है तुम अब भी मुझे अपने साथ अंदर नहीं आने देना चाते ना सूइन कहता है जैसा आपने कहा कि मैं घर आओ तो फिर मैं आ गया तो फिर जीवान उसका हाथ छोड़ देता है कि हाँ ठीक है अपना ध्यान रखना जब तुम्हें बैतर फिल हो तब मुझे बता देना ठीक है फिर सूइन चला गया और जब तक वो नहीं गया तब तक जीवा के अपार्टमेंट में घुजाया था उसने अंदर देखा तो वहाँ पर कोई भी नहीं था ब्राउन ने उसे बताया था कि तुम्हारे पांश जंदगी है तो तुम्हें उसे जीनी चाहिए बदला लेने के चकर में कहीं मर मत जाना अब वो तुम्हें परेशान नहीं कर र कभी उसने दर्वाजा खुलने की आवाज सुनी वह चटके से उस और देखता है और हमले के लिए रैडी हो गया कि चीवन आ गया है आपके लिए एक सवाल इस इमेज को ध्यान से देखो और आपकी इसाब से बताओ कि अगले एपिसोड में क्या होने वाला है